We x आई के ऊपर आप अगर जेड एक्स आई वेरिएंट लेते हैं तो उसमें आपको जो एक्स्ट्रा मिलेगा, एक तो आपको एलॉय व्हील एक्स्ट्रा मिल जाएगा जो ब्लैक कलर के फिनिशिंग के साथ आएगा। दूसरा आपको रेयर डिफॉगर तो है इसमें, उसमें आपको रेयर वाइपर एक्स्ट्रा मिलेगा। हेलो गाइस, आप देख रहे हैं Beny David car studio और आज मैं आपको दिखाने वाला हूं vitara ब्रेजा का we x I variant. ये इसका फ्रंट लुक है। फ्रंट में आपको फ्रंट स्ट्रेट ग्रिल लगी हुई मिलती है, सुजुकी का लोगो आता है। साइड में देखते हैं तो प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलते हैं और साथ में आपको डी आर एल मिलता है। ये ड्यूअल पर्पस रहता है, ये वाइट भी जलता है और टर्न इंडिकेटर का भी काम करता है। नीचे देखते हैं आप तो फॉग लैम्प के लिए जगह मिलती है, आप अलग से फीचर में कभी भी इसको ऐड ऑन करा सकते हो। सामने से देखते हैं तो यहाँ पर ब्लैक कलर की ग्रिल लगी हुई है, यहाँ से हवा जाती है अच्छे तो इंजन जल्दी ठंडा होता है। अब साइड प्रोफाइल में देखते हैं तो इसमें आपको सोलह इंच के व्हील मिलते हैं, ट्यूबलेस टायर आता है, एलॉय व्हील हमने इसमें अलग से ऐड ऑन किया है, आप भी लगा सकते हैं डीलरशिप से। साइड में देखते हैं तो साइड मिरर इलेक्ट्रिक है, आप अंदर से एडजस्ट कर सकते हैं। डोर हैंडल पे आपको क्रोम फिनिशिंग मिलती है जो कि हमने एडिशनल अलग से लगाई हुई है कस्टमर की डिमांड पे। साइड बीडिंग जो है आपको अलग से मिलती है, अगर आप लगवाना चाहें तो इसको भी ऐड ऑन करा सकते हैं। रेन वाइजर भी इसमें हमने लगाया हुआ है कस्टमर की डिमांड पे। इंटीरियर देखते हैं तो इंटीरियर में आपको इस टाइप का इंटीरियर मिलता है। ये म्यूजिक सिस्टम आता है, इसमें aux, U S B, pen drive दोनों का आप यूज़ कर सकते हो। सी डी के लिए भी ऑप्शन दिया हुआ है। ये म्यूजिक सिस्टम है, ये फ़ोन पिक करने के लिए, कट करने के लिए। यहाँ पर आप अगर we x I variant में देखते हैं तो आपको एक्स्ट्रा जो फीचर्स मिलते हैं एल एक्स आई से ऊपर, तो वो एक तो देखते हैं तो आपको ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल ए सी मिलता है, आप टेम्परेचर के हिसाब से सेट कर सकते हैं, ऑटोमेटिक वो उतना एडजस्ट हो जाएगा। ये एम I D मिलता है, इसमें आपको ये स्पीडोमीटर मिलता है, ये आर पी एम मीटर मिलता है। यहाँ आपको स्टार्ट पुश बटन का स्विच मिलता है। साइड मिरर के जो स्विचेस हैं आपको यहाँ पर मिलते हैं, ये आप फोल्ड भी कर सकते हो, फोल्डेबल भी रहेंगे साइड मिरर और इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टेबल भी रहेंगे। साइड डोर पे देखते हैं तो आपको यहाँ पे पूरे पावर विंडो के स्विचेस मिलते हैं, सेंटर लॉकिंग का स्विच मिलता है। ये इसका पूरा इंटीरियर का डैशबोर्ड रहेगा, काफ़ी प्रीमियम डैशबोर्ड आता है। इसमें आपको सिल्वर की फिनिशिंग मिलती है साथ में। ये एम I D है, एम I D में देखते हैं तो आपको यहाँ पर एक अलग से स्विच मिलेगा। इस स्विच को प्रेस करने के बाद आप अपनी गाड़ी का एवरेज कितना दे रही है ये देख सकते हैं और गाड़ी इतने फ्यूल में कितनी चल जाएगी, ये रेंज भी इसमें आपको शो हो जाएगी। नीचे देखते हैं तो आपको ये गाड़ी का बताएगा कितनी गाड़ी चल चुकी है, जैसे बयालीस चल चुकी है। और अगर आप इसमें ए और बी ट्रिप का भी ऑप्शन है, ए आप ट्रिप जीरो कर सकते हैं, यहाँ से कितनी आगे तक आप रनिंग करेंगे इसमें डिस्प्ले करेगा। इसके बाद आप एम I D में देखते हैं तो आपको यहाँ टर्न इंडिकेटर का ऑप्शन भी मिलेंगे। यहाँ पर आपको पूरे सिंबल्स शो करेंगे, गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है क्या है, पूरा डिस्प्ले करेगा। ये आपको यहाँ पर दोनों साइड टिकट होल्डर मिलते हैं, यहाँ वैनिटी मिरर मिलता है।
टिकट होल्डर मिलता है। यहाँ पर आप देखते हैं तो कंसोल बॉक्स मिलता है आपको। यहाँ पर आपको नाइट लैम्प मिलता है कैबिन लाइट के लिए। यहाँ पर आपको बारह वोल्ट का चार्जर सॉकेट मिलता है। ये ऑक्स यू एस बी के लिए पोर्ट दिया हुआ है अलग से। और इसकी जो की आती है उस कुछ इस टाइप से इसकी की आएगी। स्टीयरिंग पे देखते हैं आप तो स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिलते हैं आपको, वॉल्यूम वगैरह के लिए, सॉन्ग्स वगैरह चेंज करने के लिए, ये म्यूट करने के लिए, मोड चेंज, टिल्टेड स्टीयरिंग मिलेगा आपको। आप ऊपर नीचे अप डाउन इसको एडजस्ट कर सकते हो। ये रियर से दिखाते हैं। इसका साइड प्रोफाइल रहेगा, साइड में इस टाइप से गाड़ी दिखेगी। ऊपर आपको रूफ रेल्स मिलते हैं, माइक्रो एंटीना मिलता है जो फिटेड रहता है, रूफ रेल्स यहाँ पर मिलेंगे। ब्लैक कलर की इसमें फिनिशिंग दी हुई है। रियर में देखते हैं तो रियर रियर में आपको टेल लैम्प्स मिलते हैं जो काफ़ी खूबसूरत दिखते हैं, और रिवर्स पार्किंग सेंसर मिलेंगे आपको फोर। यहाँ पर आपको इंटीग्रेटेड स्पॉइलर मिलेगा, ये ब्रेक लाइट मिलेगी। इसमें डीफॉगर भी दिया हुआ है, अगर आप डीफॉगर का यूज़ करेंगे, जैसे आपको आगे एक स्विच दिया रहेगा उसको आप प्रेस करेंगे तो ये पूरा मेल्ट हो जाएगा। यहाँ पर एक आपको मैग्नेटिक स्विच मिलता है जिससे आप गाड़ी को बूट अनलॉक कर सकते हो, और लॉक अनलॉक का स्विच यहाँ अलग से दिया हुआ है। ये बूट स्पेस है, स्पेस है इसका तीन सौ अट्ठाईस लीटर का। यहाँ पर आपको स्पेयर व्हील के लिए जगह दी हुई है, पूरे टूल्स फिटेड। यहाँ भी आपको साइड में थोड़ी सी जगह स्टोरेज मिलता है, आप अलग से इसमें कुछ भी सामान रख सकते हैं। ये हंड्रेड परसेंट स्प्लिट सीट आती है we x I variant में। सीट को स्प्लिट करने के लिए इसको आपको इस टाइप से आगे करने के बाद इसको इस टाइप से फोल्ड करना पड़ेगा। या आपका लगेज ज़्यादा है तो आप आराम से इसमें स्टोरेज कर सकते हो। रियर में आपको का, काफ़ी अच्छा लेग रूम मिल जाता है। यहाँ पर आपको जी तक के वेट का आप यहाँ पर हैंग कर सकते हैं कुछ भी। दोनों साइड आपको ग्रैब हैंडल मिलते हैं। ये नाइट लैम्प मिलता है, बीच में आपको एक बॉटल होल्डर मिलता है। इंजन की बात करें तो इसमें आपको पंद्रह सौ सी सी का इंजन मिलता है। इंजन ओपन करने के लिए यहाँ स्विच दिया हुआ है, यहाँ से ओपन कर सकते हो आप। ये पंद्रह सौ सी सी का इंजन मिलता है इसमें आपको, जो सत्रह का एवरेज दे रही है। अभी ये गाड़ी ओनली पेट्रोल में आ रही है, डीजल ऑप्शन इसमें नहीं है। चौदह सौ बासठ सी सी का इसका इंजन होता है जो सत्रह का एवरेज क्लेम कर रहा है।
We x आई के ऊपर आप अगर जेड एक्स आई वेरिएंट लेते हैं तो उसमें आपको जो एक्स्ट्रा मिलेगा, एक तो आपको एलॉय व्हील एक्स्ट्रा मिल जाएगा जो ब्लैक कलर के फिनिशिंग के साथ आएगा। दूसरा आपको रेयर डिफॉगर तो है इसमें, उसमें आपको रेयर वाइपर एक्स्ट्रा मिलेगा। तीसरा आपको उसमें आपको टच स्क्रीन सेवन इंच का प्लेयर मिलेगा।